अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप लोग सारे खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी chocolate brownie. Chocolate brownie बनाने के लिए मैंने लिया है हाफ़ कप brown sugar है। अगर आपके पास brown sugar नहीं है तो आप white sugar सिंपल भी ले सकते हैं। कोशिश करें कि पाउडर ना हो, वो मोटी मोटी शुगर हो। तीन अंडे, थ्री फोर कप मैदा, one four cup chocolate powder, one fifty grams butter, half teaspoon coffee, half teaspoon salt, half teaspoon vanilla essence और टोटल 250 ग्राम्स chocolate के पीसेस चाहिए, जिसमें से 200 ग्राम्स जो है वो ब्राउनी के अंदर मेल्ट करके हम डालेंगे। और ये जो थोड़ी सी 50 ग्राम्स है ये एंड पे बिल्कुल जब पूरा मिक्सचर रेडी हो जाएगा तो फिर डालेंगे मेल्ट किए बगैर। आप chocolate को मेल्ट करेंगे और सबसे पहले आप ओवन को प्रीहीट कर लें 180 डिग्री पे, और जिस पैन के अंदर ब्राउनी बनानी है उसके ऊपर ऑयल लगा के तो बटर पेपर लगा लें। एक सॉस पैन के अंदर पानी डाल के उसको थोड़ा सा पकने दें, गर्म हो जाए तो उसके ऊपर शीशे का बाउल या कोई सा भी बाउल रखें जिसके अंदर हम लोग chocolate को मेल्ट करेंगे। ये 200 ग्राम्स वाली chocolate है और butter, ये देखें ये मेल्ट हो गई है बहुत अच्छे तरीके से। अब इसको रूम टेम्परेचर पे आने दें, गरम गरम बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। जब तक मेल्टेड chocolate रूम टेम्परेचर पे आती है तब तक इसको रेडी कर लेते हैं। मैंने एक बाउल के अंदर brown sugar और तीन अंडे डाले। अब इसको थोड़ा सा मिक्स करके तो थोड़ी देर बीट करेंगे। बीट करने का ये ध्यान रखें कि ज़्यादा नहीं बीट करना। अगर आपके पास brown sugar नहीं है तो आप white sugar भी यूज़ कर सकते हैं। और चीनी मैंने हाफ़ कप इसलिए ली थी क्योंकि मेरी जो chocolate थी वो भी मीठी थी। अगर आपको लगता है कि आपकी chocolate मीठी नहीं है तो फिर आप एक कप चीनी यूज़ कर लें, वन कप। बस एक मिनट के लिए इसको बीट करेंगे अच्छी तरह, बस इनको मिक्स करना है। इसको सिर्फ मैंने वन मिनट के लिए बीट किया है, ज़्यादा बीट नहीं करना जैसे केक के लिए करते हैं। अब इसके अंदर vanilla essence, coffee और नमक, ये chocolate सिरप भी रूम टेम्परेचर में आ गया। ये मिक्स हो गया अच्छी तरह। अब इसके अंदर मैदा और chocolate powder छान के डालना है। अब इसको मिक्स करना है अच्छी तरह। ये मिक्स हो गया अच्छी तरह। अब इसके अंदर ये chocolate के चंक्स डालेंगे।
अब इसको बेक करेंगे 180 डिग्री पे 25 टू 30 मिनट्स के लिए। Chocolate fudge brownie बेक हो गई है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। 30 मिनट्स मैंने बेक किया था। ये ठंडी हो गई थोड़ी सी, अब इसको कट कर लेते हैं। कितनी सॉफ्ट बनी है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन दबाएं, इस वीडियो को सबके साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।